स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel defence study three point O पे। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बीएसएफ ट्रेड्समैन सत्ताईस सौ अट्ठासी पोस्टों के कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहते हैं, जो सबसे ज़्यादा बच्चे अभी कमेंट किए। पहला आप लोगों का जानकारी है कि सर मैं फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किया पर मेरा न मैसेज अभी तक फ़ोन नंबर पे आया न ईमेल पे आया। दूसरा है कि न अप्रूव दिख रहा है न रिजेक्ट दिख रहा है। और तीसरा जो सबसे ज़्यादा बच्चे कमेंट करते हैं कि फिजिकल का admit card कब आएगा। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं कि ये तीनों जानकारी की महत्वपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को ऑल पे दबा के क्लिक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले नीचे चलते हैं और सबसे पहले सबसे ज़्यादा बच्चों का जो पहला क्वेश्चन था वह था सर फिजिकल का admit card कब आएगा। तो देखिए दोस्तों जैसे नीचे आते हैं यहाँ पर देखिए नोटिस का सेक्शन है और नोटिस के सेक्शन पर देखिए आप लोग दिया गया है conduct first phase examination, written examination, direct requirement group C post in B S F engineering setup. तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि ट्रेड्समैन से पहले ग्रुप सी का बहत्तर पोस्टों के लिए आई थी वैकेंसी, जिसका अभी एक तारीख को आप लोगों का क्या कर दिया गया है तो एग्जाम शुरू कर दिया गया है। एक तारीख admit card आ गया है। तो समझ गए दोस्तों, तो लगभग पाँच महीने लगे admit card आने में। और इसी जिस तरह से आप लोगों का ट्रेड्समैन का चेकिंग चल रहा है उसी तरह से इसमें भी चेकिंग चला और इसमें भी ग्रुप सी में जो भी बच्चे फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए थे सभी पे मैसेज आया एक्सेप्ट और रिजेक्ट का। तो देखिए दोस्तों पाँच महीने लगे admit card आने में। तो अब चलिए दोस्तों आप लोगों को बता दें कि जिस बच्चे का फॉर्म स्टेटस ट्रेड्समैन सत्ताईस सौ अट्ठासी पोस्टों में दिख रहा है सबमिट, तो समझिए उनका फॉर्म जमा है, न उनका रिजेक्ट हुआ न एक्सेप्ट हुआ। और जिनका मैसेज नहीं आया है और अप्रूव दिख रहा है, एक्सेप्ट दिख रहा है, तो समझिए उनका फॉर्म एक्सेप्ट है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जो बच्चे अपना फॉर्म स्टेटस चेक करते हैं और जिनका सबमिट आ रहा है तो उसका मतलब आपका फॉर्म जमा है, अभी तक चेक नहीं किया गया है। तो समझ गए दोस्तों। और दोस्तों बता दें कि जब भी admit card कोई न्यूज नोटिस नोटिफिकेशन आएगी तो हम आप लोगों को तुरंत बता देंगे। अभी कोई डेट फिक्स नहीं हुआ है कि इस दिन न इस दिन फिजिकल होगा। समझ गए दोस्तों। तो आप लोग बिंदास तैयारी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के जय हिंद, वंदे मातरम।